नमस्कार साथियों, आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने पिक्चर देखकर समझ गए होंगे कि आज हम लोग किसके बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, हम लोग मनोज सिन्हा के बारे में बात करने वाले हैं, जो आप देखेंगे अभी वर्तमान में जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं। और जम्मू कश्मीर के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि 2019 के पहले आपका जम्मू कश्मीर पूरा एक हुआ करता था लद्दाख को मिलाकर। लेकिन आपको मालूम होगा कि 31 अक्टूबर 2019 में आपका 35 ए हो या 370 हो, जिसके तहत आप देखते थे कि एक तरह से जम्मू कश्मीर को अपना संविधान मिला हुआ था और बहुत सारे ऐसे प्रावधान थे जो बाकी राज्यों में लागू होते थे लेकिन जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होते थे। लेकिन अब आप देखिए कि सामान्य स्थिति हो चुकी है, जो बाकी राज्यों में प्रावधान लागू होंगे ना, वही आपके जम्मू कश्मीर में भी लागू होंगे। और जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया, एक आप देखेंगे लद्दाख, एक आपका जम्मू कश्मीर। दोनों आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं। लेकिन जम्मू कश्मीर में आपकी दिल्ली की तरह विधानसभा होगी, ये आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए। और आपको मालूम होगा कि लेफ्टिनेंट गवर्नर भी कहते हैं आप लोग उपराज्यपाल को, और इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति साहब करते हैं। एलजी, एलजी भी आप लोग कह देते हैं शॉर्ट में से। और बाकी राज्यों में जिस तरह से आप लोग राज्यपाल देखते हैं ना, उसी तरह से एक तरह से उपराज्यपाल होता है। लेकिन ऐसा देखा, देखने को मिलता है कि राज्यपाल के पास, राज्यपाल के पास उपराज्यपाल से कम शक्तियां दिखाई देती हैं, उपराज्यपाल शक्तिशाली दिखाई देता है। और देखिए जम्मू कश्मीर की सीमा की बात करें तो पाकिस्तान से अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है। राज्यों में लद्दाख हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया और पंजाब से इसकी सीमा लगती है। और पिक्चर आप लोग देख लीजिए मनोज सिन्हा की, आपकी स्क्रीन पर और भी आप लोगों को दिखाई दे रही होंगी। अगर हम लोग मनोज सिन्हा के जन्म की बात करें तो 1 जुलाई उन्नीस सौ उनसठ को मोहनपुरा ग़ाज़ीपुर उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। और उत्तर प्रदेश की अगर हम लोग बात करें तो राजनीति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। ऐसा इसलिए क्योंकि आप देखें कि, कि विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में आप 100 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में आपकी 31 सीटें हैं और लोकसभा में आपकी 80 सीटें हैं। और ऐसा आप देखिए माना जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, उसका रास्ता लखनऊ यानी कि उत्तर प्रदेश से होकर निकलता है और सभी राजनीतिक पार्टियों की निगाहें उत्तर प्रदेश पर हमेशा बनी रहती है। और आप देखिए अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को देख लीजिए, वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी साहब को देख लीजिए, इसका इनका संसदीय क्षेत्र बनारस है, बनारस से चुनकर आते हैं। और इनके माता का इनकी माता का नाम श्रीमती वृन्दवासिनी देवी और इनके पिता का नाम बिरेन्द्र कुमार सिन्हा था। और मनोज सिन्हा ने भागलपुर बिहार की नीलम सिन्हा से शादी की है, यानी कि इनकी पत्नी का नाम है। संतानों में देखेंगे तो इनका एक बेटा है और एक बेटी है। और आपके मनोज सिन्हा ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से सिविल इंजीनियरिंग में बीटेक और एमटेक किया हुआ है और वे बीएचयू के विद्यार्थी संघ के अध्यक्ष भी थे, रह चुके हैं। अगर हम लोग मनोज सिन्हा की राजनीतिक जीवन की बात करें तो काशी हिंदू विश्वविद्यालय के छात्र संघ का अध्यक्ष बनने के साथ ही उन्नीस सौ बयासी में उनके राजनीतिक करियर की शुरुआत होती है। और जो भारतीय जनता पार्टी आप लोग देखते हैं ना, इसकी स्थापना 1980 में हो चुकी थी और 1996 में वो पहली बार लोकसभा के लिए चुने जाते हैं। और लोकसभा सदस्य आपको बनना होता है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और इनका चुनाव भी डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है लोकसभा सदस्यों का। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो आपका भी वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। फिर आप देखेंगे उन्होंने 1999 में दोबारा जीत हासिल की और सिन्हा ने उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ छियानवे तक भाजपा की राष्ट्रीय परिषद के सदस्य भी रहे हैं। 2014 में लोकसभा चुनाव में भाजपा की सत्ता में आने पर तीसरी बार निचले सदन के लिए चुने गए, यानी कि लोकसभा के लिए। वह रेल राज्य मंत्री भी रहे हैं। बाद में उन्हें संचार मंत्रालय का स्वतंत्र प्रभार भी सौंपा गया था। हालांकि 2019 का लोकसभा चुनाव वो हार गए थे और बीजेपी की तरफ से लड़े थे और अगस्त 2020 में जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल बना दिए गए था इन्हें। और गाजीपुर के विकास के लिए जाने जाते हैं मनोज सिन्हा। केंद्रीय मंत्री की हैसियत से पहुंच का इस्तेमाल करने के साथ ही संचार विभाग का स्वतंत्र प्रभार और रेल राज्य मंत्री का पद संभालने के अलावा गाजीपुर के लोग उन्हें विकास के लिए भी जानते हैं। अब वह केवल गाजीपुर ही नहीं, पूर्वी उत्तर प्रदेश के कई जिलों में भाजपा के मजबूत स्तंभ के रूप में स्थापित भी हो चुके हैं।
तो ये कहानी है मनोज सिन्हा की, एक शॉर्ट बायोग्राफी आप लोग कह सकते हैं। बाकी राज्यों के आपके राज्यपाल हों या चाहे प्रशासक हों, उपराज्यपाल हों, एक एक करके हम लोग सभी के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। और भी अगर किसी और के बारे में बात करनी है, जानने की दिलचस्पी रखते हो आप, तो उसका नाम भी बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, क्योंकि इस तरह के लोगों के बारे में मालूम होना चाहिए। और आए दिन आप देखते हैं कि जम्मू कश्मीर चर्चा में बना रहता है, और पड़ोसी पाकिस्तान हो तो आप देखिए कि शांति से रहने ही नहीं देगा। और आपको मालूम होगा कि इस जम्मू कश्मीर को लेकर लंबे समय से आप देखिए संघर्ष चलता आ रहा है। हमारे कितने जवान शहीद हुए। और आप देखिए पाकिस्तान उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारा ही हिस्सा था। उन्नीस सौ सैंतालीस में आप देखते हैं कि पाकिस्तान अलग हो गया था। पहले जम्मू कश्मीर आप देखेंगे आज़ाद, अपने आप को आज़ाद रखने की बात हो रही थी। फिर आपने देखा है कि पाकिस्तान ने जैसे ही उस पर एक तरह से आक्रमण किया और आप देखिए फिर वो भारत के पास आया। इसकी भी एक कहानी है, हम लोगों ने बात की हुई है, उसके बारे में भी आप लोग जान सकते हैं। फिर भारत ने आप देखिए अपने आप में शामिल कर लिया। और तब भी आप देखते होंगे कि ये लद्दाख वाला अभी जो हिस्सा है ना, जिसे पीओके कह देते हैं, इस पर पाकिस्तान का कब्जा बना हुआ है। और यहाँ लद्दाख के यहाँ आप देखते हैं, यहाँ चाइना का कब्जा बना हुआ है। हमारा हिस्सा है, हम लोगों ने छोड़ा नहीं है, लेकिन पाकिस्तान और चाइना कब्जा किए हुए हैं।